नमस्कार साथियों, मैं आपका दोस्त DEEPANKar Samaddar, चार्टर्ड अकाउंटेंट। ये TAX SAVING मंथ मार्च 2019 में हम लोग बैठे हैं। यहाँ पर अलग अलग टैक्स के बारे में हर रोज बात करने वाला हूँ, ध्यान से सुनिएगा और फॉलो करते रहिएगा। देखिए, सबसे पहला चीज कि हमको कौन से MUTUAL FUND में लगाना चाहिए पैसा ताकि TAX SAVING हो जाए। तो MUTUAL FUND के एकदम छोटे कैटेगरीज में आपको बता रहा हूँ जो बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा। सबसे पहला होता है ओपन एंडेड MUTUAL FUND. ये ओपन एंडेड MUTUAL FUND जो होता है, इसमें हम पैसे जो लगाते हैं उसको हम लोग जब चाहें विड्रॉ कर सकते हैं, इसीलिए वो ओपन एंडेड है, राइट। दूसरा क्लोज एंडेड है। Close close ended mutual fund जो रहता है वो एक मिनिमम पीरियड तक हम उसके पैसे नहीं निकाल सकते, उसके बाद ही वो पैसे निकाल सकते हैं। नॉर्मली फाइव ईयर्स का पीरियड रहता है। तीसरा है टैक्स सेवर MUTUAL FUND. अब हम लोग अपने काम की बात करने वाले हैं कि टैक्स सेवर MUTUAL FUND जो रहता है, इस MUTUAL FUND में अगर अपन पैसे लगाते हैं तब हमारा टैक्स सेव होता है। तो सबसे पहले हमको क्या करना चाहिए मैं आपको बताता हूं। मेरा ओपिनियन ये है कि आप सबसे पहले अपने जितने भी टैक्स सेवर टूल्स आपने अलग-अलग सेक्शन में, सेक्शन 80C से 80U तक, मेरे पहले के वीडियो देखिएगा, मैंने काफ़ी सारे सेक्शंस को एक्सप्लेन किया हुआ है। तो सेक्शन 80C से 80U तक आपने जितने भी TAX SAVING के टूल्स इकट्ठा किए हैं उसमें से सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट 80C को आप चेक करिए कि आपके कितने पैसे आपने ऑलरेडी इन्वेस्ट किया हुआ है जिस पे आप, जिसके कारण आपको डिडक्शन मिल रहा है। फॉर एग्जांपल, आपका जो टैक्स का डिडक्शन लिमिट डेढ़ लाख रुपए है और आपने अभी तक सिर्फ सिक्सटी थाउजेंड रुपीज इन्वेस्ट किया होगा और आपके पास अभी पैसे हैं, आप किसी ना किसी चीज में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर हम लोग MUTUAL FUND टैक्स सेवर में इन्वेस्ट करते हैं तो इसमें कमीशन बहुत कम डिडक्शन होता है। कमीशन कम डिडक्शन होने के कारण हमारा पैसा मैक्सिमम इन्वेस्टेड रहता है। और MUTUAL FUND में मैं आपको एक और बात बता दूं, अभी नए रूल के हिसाब से फर्स्ट जो हम लोग इन्वेस्टमेंट करते हैं उसमें एजेंट को कमीशन मिलता भी नहीं है, उनको सिर्फ ट्रेल कमीशन मिलता है। इसलिए आप उस चिंता को छोड़ दीजिए, आपके पैसे मैक्सिमम इन्वेस्ट होने वाले हैं। आप टैक्स सेवर MUTUAL FUND में बाकी पैसे लगाइए। जैसे एग्जांपल में मैंने कहा कि डेढ़ लाख रुपए, साठ हजार रुपए, sixty thousand rupees for example आपने अभी तक एट्टी सी के डिडक्शंस आपने जमा कर लिए, नाइन्टी थाउजेंड का गैप बच रहा है, इसको पूरा टैक्स सेवर MUTUAL FUND में आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। ये एक ऑप्शन हुआ। तो नेक्स्ट ऑप्शन मैं अपने अगले वीडियो में बताने वाला हूं। रोज मैं TAX SAVING का टिप्स और इंफॉर्मेशन देने वाला हूं दोस्तों। आज से हर दिन आपके साथ DEEPANKar SAMADDAR। धन्यवाद।